कि नमश्कार स्वागत है आपका चानल कोचिंग लासे बहराईश में हम लोग आज बिजनेस एक फिर्मोर का नाइन सेट सॉल करेंगे तो बिना देर के वह जल्दी स्टार्ट जैसा कि स्क्रीन पर आपको कुशन दिख रहा है देखिए इसको पढ़िए आप भी साल करते रहे इसाथ में किसी पूरत के लिए कि बिवहारों को संभी किया जाता है निशेप में अनवंदों में विश्ट अनवंदों में सामान अनवंदों में किस आधा थो एगर कोई कोई बिशेष टो देश के पूर्टी के लिए किये जो बेहार होते हैं, उनको बिशेष अनबंधों में सामिल किया जाता है विसेस्ट अनबंधों में सामिल किया जाता है यह आफसन नमर C क्या होगा आफसन नमर C अगला वह व्यक्ति जो की वस्त को किसी विसेस उदेश की पूर्त के लिए प्राप्त करता है यह प्राप्त करने वाला देने वाला जो वस्त को रखता है वो निशे पी होता है और जो प्राप्त करता है उसे क्या कहेंगे निशे ब्रहिता कहेंगे यह आपसन क्या होगा बी निशे ब्रहिता उसे कहा जाएगा अगला किसी ब्यक्ति की खोई विवस्त को पाने वाली ब्य में से कोई नहीं तो ये आपसन का क्या होगा तो निचेप ग्रेटा प्राब्त किया है ना वस्त वोस्त वे प्राब्त होई है तो जब सक शामी तख नहीं पहुंझा भी तो प्रोक्त सभी तो आप Gao अक्र ऑगर जाता है है जब तक माल के सब्दकी को नहीं होती निछेपी होगा कशो ची हो बताइए ये निछेपी तो X ही होगा X ने भेज आए न तो निशेपी कौन होगा X ही होगा और निशेप गरेता क्या होगा यहाँ पे डागघर हो जाएगा जब तक माल की उसको प्राप्ति ना हो जाए जब तक वो न भेज दे तब तक डागघर क्या होगा निचेप ग्रहिता कहलाएगा तो ध्यान रखना अगला निचेप का अनुबंद होता है निचेप का अनुबंद क्या होगा निचेप का अनुबंद होता है असपष्ट होता है गर्वित होता है A और B दोनों हो सकता है या और B तो देखें निचेप का अनुबंद हो सकता है अ तो यह होगा आपका, आप सानुर फिर्ट कारुट सिक्स का सरी, सिक्स का क्या हो जाएगा? C, A, B, दोनो, च्रिक, A, B, दोनो, दोनो हो सकता है, निशे कानुबन दोनो होगा, अगला, अगला है, एक बैंक में सुरच्छा के लिए आभूसन रखे गए, कहलाएगा जमा सुरच्छा निशेप अस्थाई जमा क्या कहलाएगा बैंक में हमने जो एक आभूसन रखें तो वो अगर क्या कहलाएगे निशेप कहलाएगे तो साथकासी ये निशेप होगा इसे क्या कहेंगे क्योंकि सुरच्छा ये उद्देश है इसलिए रखा गया धन सेसुल्क निचेप में दोनों के लिए उत्तर दाई होगा घाथ होगे वो और जात होगे वो दोनों के लिए अगर अगर उतनी ही देखभार निशेग गिरहता द्वारा की जाती है तो आग चेथफ़ोर में संपना था अगला श्लीक गिरहता द्वारा किये असाधारा थारें पत्तक्राय को पत्तक्राय हो ग्रेता ने कुछ किये हैं तो उसके लिए निचेपी उत्तरदाई होगा कौन होगा निचेपी उत्तरदाई होगा अपसा नमर ए अगला अब देखे क्या है अगला क्या है देखे तो ये है निचेप के माल के पस्चात माल में किसी प्रकार की कोई ब्रद्धी होती है तो उसक कुणोगा निशेपी आपसन नमर यहारा का आपसन ए हो जाएगा निशेव समाप्त हो जाता है अगर निशेपी अगर निशुल्क निशुल का निशेप किया गया है और निशेपी चाहे तो उसको समाप्त कर सकता है नहीं आपसे निशा क्या होगा 12 का D 12 का D होगा ठीक अगला है निमलिकित में से किसको सामान गरना अधिकार प्राप्त नहीं है सामान गरणा अधिकार प्राप्त नहीं है, बैंकर अलतिया निशेग गरईता हाई कोट के वकील, किसको सामान गरणा अधिकार प्राप्त नहीं है, आप संदेख लीजे, किसको सामान गरणा अधिकार प्राप्त नहीं है, बैंकर अलतिया निशेग गरईता हाई कोट के वकील तेरा नमबर का C होगा किसको नहीं प्राप्त है किसको सामान है तेरा का C हो जाएगा निशेब ग्रहिता को नहीं प्राप्त है सामान गरना अधिकार अगला विक्रे का अधिकार होता है जब वो सुनासवान प्रकिर्ट की हो पाने वाले के बे दो बटा तीन मूली से अधिक हो अगला स्वामी का पता ना लग रहा हो स्वामी का पता ना लग रहा हो ये होगा तो उप्रोक सभी तो इस सभी परिस्थित्यों में विक्रे का अधिकार होता है अगर ये सर्थ पूरी हो रही है तो वस्तु का विक्रे किया जा सकता है निशे ब्रेता के द्वारा गिर्वी हो सकता है केवल चल संपतिका वस्त विक्रे अधिनियम में आने वाली वस्तु का अचल संपतिका ये तथा भी दोनो तो गिर्वी सिर्फ चल संपतिका और जो वस्त विक्रे अधिनियम के अर्थात जो वास्तविक रियादिनियम के अंतरगत आती है उनका किया जा सकता है बाकी किसी का नहीं किया जा सकता एक तो यह होगा अफसा नमर D क्या होगा पंदरा का अफसा नमर D अगला क्या है गिरिवी रखी वस्तु का हस्तांतरण हो सकता है वास्विक सांकेतिक एतथा भी दोनो उप्रोक्त सभी तो सोला का क्या होगा जो है यह होगा बी एतथा भी दोनों होगा क्या एतथा भी दोनों हो जाएगा सोला का अगला निछेप के अनुबंद की परिभासा की धारा है निखेप को किस धारा में परिभासित किया गया है तो निखेप को किस धारा में परिभासित किया गया है तो देखें क्या है सत्रा का सत्रा देखें D क्या होगा 148 किस में परिभासित किया गया है D अगला आपनी वस्त आपनी वस्तो बा के पास छोण जाता है ठीक है बा के पास छोण जाता है बा उसका प्रयोग अपनी वस्तु समझ कर प्रयोग करता है आप बा पर वात प्रस्तुत कर सकता है मतलब आप नी वस्तु छोण जाता है बा के पास और बा उसका प्रयोग अपनी वस्तुत समझ कर लेता है तो क्या आ बापर वाद प्रस्तुत कर सकता है, हाँ नहीं पता नहीं इन में से कोई नहीं, कौन सा अप्षन होगा, तो ये कर सकता है, क्योंकि निछेप में हैं वस्त को मिलाने का अधिकार, अपनी वस्त के साथ मिलाने का अधिकार नहीं होता है, अचल संपधिका सदेव होता है, गि हो सकता है रहान हो सकता है अगला किसके समंद में प्रतिफल अनिवार है किसके समंद में प्रतिफल अनिवार है गिरिवी में निछेप में दोनों में अपरोक्त में से कोई नहीं तो बीस का क्या होगा निछेप जो है एक रहान किसे लिए किसके समंद में प्रतिफल अनिवार तो किसमे अनिवारी है तो यह होगा आपसा नमर तो एक किसके सम Everest में प già पनेवारी है तो फरेचे पास्वारी नहीं तोthree दूंए डाइफिल होना अनिवार यानि आपसन नंबर A क्या होगा आपसन A सही होगा ठीक अब आज का जो प्रश्न है आप बताईए हमें आप कमेंट करके जरूर बताईएगा कि भारतिया अनुबन अधिनियम एक सितंबर 872 को यहाँ पे होगा एक सितंबर ठीक है एक कर लीजेगा एक सितंबर 872 को कहा लागू नहीं हुआ था यानि पूरे भारत में आप जानते हैं कि लागू हुआ था हर अस्थान पे लेकिन किस अस्थान पे लागू नहीं हुआ था भारत में ही ऐसा कौन सा अस्थान है जहां पे हमारा बारतिय अनुबन अधिनिया में एक सिदंबर 1872 को लागू नहीं हो पाया था वो कौन सा अस्थान है तो बताईएगा कमेंट करके और इसका PDF लिंक में आपको दे दिया जाएगा वहां से चाहें तो PDF डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो आप